Hello and welcome to the World Wide Post. दोस्तों, Iran के रिलेटेड बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। अब तक तो आपको ये बात पता हो गई होगी कि Iran ने India के साथ Chabahar Port पर एक 10 साल की डील को साइन किया है, जो India और Iran के लिए बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक जीत है। लेकिन क्या आपको पता है कि इस Chabahar Port की कहानी कब से शुरू हुई थी? आई I mean mean, मतलब Chabahar Port की शुरुआत कब से शुरू हुई थी, कहां से हुई थी? और क्या आपको ये बात पता है कि India से पहले एक टाइम पे ना यूएसए बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टेड था Iran की Chabahar Port में, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि आज यूएसए Chabahar Port के खिलाफ है। यूएसए आज इस पर sanctions लगाने की बात करता है। तो चलिए समझते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं ये बात क्लियर करना चाहूंगा कि ये जो Iran India का Chabahar Port है ना, ये चाइना Pakistan के Gwadar Port को एक तरह से खत्म भी कर सकता है। ये इनके लिए बहुत ही डेंजरस प्रोजेक्ट है, एक अच्छा खासा डैमेज पहुंचा सकता है। ये इतना डेंजरस है, या फिर Gwadar Port की वैल्यू अपने आप कम हो जाएगी Chabahar Port आने से। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक तरफ Pakistan है और Pakistan का Gwadar Port है, तो दूसरी तरफ Iran है और Iran का Chabahar Port है। अगर आप ट्रैवल कर कर जाओगे ना तो आपको सिर्फ साढ़े तीन घंटे का समय लगेगा, क्योंकि ये दोनों देशों के पोर्ट्स बलोचिस्तान के प्रोविंस में आते हैं। हालांकि Iran में इसे सिस्तान एंड बलोचिस्तान कहा जाता है। इसका डिस्टेंस Pakistan और चाइना के लिए एक डिसएडवांटेज साबित होगा। दूसरी बात यह है कि वेस्टर्न कंट्रीज या एशियन कंट्रीज क्या Iran India की Chabahar Port को चूज करेगी या फिर Pakistan चाइना की Gwadar Port को चूज करेगी, ये बहुत बड़ा सवाल है। तो देखिए, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग के हर कंट्री ट्रेड करने से पहले सिक्योरिटी मेजर्स को अच्छे से कैलकुलेशन करती है। हाँ, sanctions एक रीजन है Iran का, लेकिन sanctions बहुत हद तक रोक नहीं सकता Iran को। Pakistan के केस में बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी बार बार Gwadar Port पर अटैक करती है, चाइनीज नेशनल्स पर यहाँ पर हमले किए जाते हैं। और हमने पास्ट में यह भी देखा था कि कैसे बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने Gwadar Port में ना घुसकर सात लोगों को गोली चलाकर खत्म कर दिया था। ये वो मासूम लोग थे जो काम कर कर थक कर सो गए थे। इनकी सिक्योरिटी कंप्लीटली फेल हो चुकी है। हर आए दिन ग्वादर एरिया में हमें बम ब्लास्ट देखने को मिलते हैं। ये आर्मी बलोचिस्तान को सेपरेट करना चाहती है। तो क्या सच में यूरोपियंस, अफ्रीकन्स, एशियन कंट्रीज के लिए क्या Gwadar Port सच में अच्छा ऑप्शन है? मुझे पर्सनली तो नहीं लगता। पास्ट में Pakistan की गवर्नमेंट ने कई बार कहा कि हम सिक्योरिटी बढ़ा देंगे जी, हम दोबारा ऐसा होने नहीं देंगे जी, लेकिन इनके बातें ना हवा में रहती है, फेंकू बातें करते ही हर आए दिन हमें न्यू न्यू इंसिडेंट सुनने को मिलते रहते हैं Pakistan में, वेरस Iran में ऐसा इंसिडेंट्स हमें ना के बराबर देखने को मिलते हैं। अब ऐसा नहीं है कि Iran में कुछ होता नहीं है, बहुत कुछ होता है। समझने के लिए नॉर्मल हर कंट्रीज में जो होता है वही होता है, लेकिन Pakistan जितना डेंजरस लेवल से तो नहीं होता है। और गाइस जो लोग कहते हैं ना, Iran की कुर्सी पर बैठे मौलानाओं ने, मुल्लाओं ने हाथ बाँध कर रख दिए ईरानियों के, अगर ऐसा होता था ना, Iran कभी भी Chabahar Port बना नहीं पाता था, क्योंकि बेसिकली यही लोग बनाने भी नहीं देते थे। और आज मुझे ये बात अलग से कहनी पड़ेगी कि आज भी ना Iran में शाह ऑफ Iran को चाहने वाले चंद लोग मौजूद हैं। समझदार हो आप, मैं किसकी बात कर रहा हूँ। ये लोग एक कंट्री के कल्चर के नाम पर ना Iran को अंदर से तोड़ने की बात करते हैं। ये लोग Iran गवर्नमेंट का तख्ता पलट करवाना चाहते हैं और यही लोग दूसरे एंटी Iran कंट्रीज में जाकर Iran के खिलाफ प्रदर्शन करते हैं और दुनिया भर की मीडिया उसको चलाती है, कवर करती है। ये इशू Iran की नेशनल सिक्योरिटी का मामला होता है। Iran के लॉस बहुत सख्त है, ये Iran के लॉ एंड ऑर्डर पर डिपेंड करता है वो कैसे हैंडल करते हैं। और मैं ये मेरे एंगल से कह रहा हूँ, वेस्ट के sanctions और मीडिया ने कहीं ना कहीं Iran की एक बुरी इमेज बना दी है। जैसा कि देखो, अगर आप Iran को जाओगे तो Iran इतना खतरनाक देश है, बेहतर है आप Iran ना जाकर सऊदी, यूएई, कतर को चले जाओ। यह पहले India के साथ भी ऐसा हो चुका है। India की छवि कई बार जो है गलत गलत इमेजेस दिखाकर जो है ख़राब की गई है। अगर आप यूट्यूब पर जाकर Iran के बारे में व्लॉग्स देखोगे ना तो आपको Iran के बारे में आइडिया मिल जाएगा। Iran की सरकार ये बात को अच्छे से समझती है, इनकी गवर्नमेंट ने बहुत टाइट ग्रिप रखा है Iran में, तो लॉ एंड ऑर्डर का इशू नहीं होगा यहाँ पर। वरना आज जैसा Pakistan को कुछ ऑर्गेनाइजेशन ऊपर से लेकर नीचे तक चार टुकड़ों में तोड़ना चाहते हैं ना, तो कोई बड़ी बात नहीं थी कि ये Iran के साथ भी ऐसा हो सकता था। लेकिन Iran की गवर्नमेंट ने यहाँ पर स्ट्रिक्ट लॉज को इम्प्लीमेंट किया था तो Iran बच गया। खैर टॉपिक पे आता हूँ। अभी आपके दिमाग में ना एक सवाल आना चाहिए कि जी ठीक है, हमको अब आइडिया मिल चुका है Iran India का Chabahar Port Pakistan चाइना के Gwadar Port से बेहतर है, दोनों करीब में भी आते हैं। Iran और India Chabahar Port से ट्रेड कर कर पैसा कमाएँगे, लेकिन आज के टाइम Iran पर तो sanctions लगे हुए हैं ना, क्या यूएसए यहाँ पर खामोश बैठेगा? और आपने पहले कहा था कि यूएसए पहले Chabahar Port में इंटरेस्टेड था, तो वो कैसे, ये तो बताओ। तो देखिए जी, मुझे पर्सनली नहीं लगता कि यूएसए इस Chabahar वाले इशू में India या Iran पर sanctions लगाएगा, क्योंकि अल्टीमेटली लॉजिक और कॉमन सेंस वाली बात है। Chabahar Port आने से यूएसए के एनिमी देश चाइना को ही लॉन्ग टर्म में नुकसान होगा। चाइना ऑलरेडी ग्वादर और सीपेक से बिलियंस ऑफ डॉलर्स में नुकसान का सामना कर रहा है और Chabahar Port से और नुकसान करेगा। इसलिए यूएसए को India को thank you कहना चाहिए, क्योंकि हम इसे INSTC रूट को सक्सेस बना रहे हैं जो चाइनीज प्रेजेंस को ख़त्म कर रहा है, क्योंकि India यहाँ पर छोटे छोटे देशों को चाइना के debt trap में जाने से रोक रहा है, क्योंकि आईएनएसटी आने से चाइना का BRI Belt and Road Initiative weak हो जाएगा, जिसमें चाइना का फ्रेंडली देश रशिया भी शामिल है। अब वो अलग बात है कि रशिया इसमें अलग केस है, लेकिन यूएसए को मैक्सिमम फ़ायदा हो रहा है इससे, और Iran को sanctions करने की चक्कर में ना यूएसए India के रिलेशंस में कुछ गड़बड़ नहीं चाहेगा, क्योंकि Iran पर sanctions यानी इनडायरेक्टली India को प्रॉब्लम में डालने के बराबर है और यूएसए sanctions लगाता है तो BRICS यहाँ पर और भी ज़्यादा एक्टिव हो जाएगा। उल्टा यूएसए India को BRICS के तरफ ही ढकलेगा। कोई बड़ी बात नहीं है कि यहाँ पर BRICS कंट्रीज भी इन्वॉल्व हो जाए, क्योंकि चाइना भी यहाँ पर BRICS करेंसी को लाना चाहता है, इसलिए यूएसए जैसा चल रहा है वैसा ही चलने देगा और Chabahar Port धीरे धीरे जहर की तरह Gwadar Port को वीक करते रहेगा। और मेरे बात में दम भी है देखो गाइस, क्योंकि आज के टाइम ना Chabahar Port में टोटल टेन बर्ड्स है। बर्ड जैसे कि एक शिप आकर पार्टिकुलर प्लेस पर डॉक कर कर कंटेनर्स को उतारती है, चढ़ाती है, तो टोटल Chabahar Port में टेन बर्ड्स है, तो Gwadar Port में तीन बर्ड्स है, यानी ये सब बड़े बड़े बर्ड्स है या इक्वल बर्ड्स है, लेकिन ओवरऑल Iran के ही नंबर्स इसमें ज़्यादा है, तो Iran को यहाँ पर और भी ज़्यादा प्लस पॉइंट मिल जाता है इसमें। और मैं कह रहा था कि एक बार ऐसा भी टाइम आया था जब यूएसए Iran के Chabahar Port में इंटरेस्ट दिखाया था, वो टाइम Iran की प्रेजेंट गवर्नमेंट का नहीं था, शाह ऑफ Iran की गवर्नमेंट थी, जब Iran के आखिरी शाह मोहम्मद रेजा पहलवी ने Chabahar Port को नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक बड़ा पोर्ट बनाने का सपना देखा था और शाह के प्लान में ना यहाँ पर एक बड़ा नेवल बेस भी बनाना था जिसमें अमेरिकन इन्वॉल्वमेंट शामिल थी। उस समय अमेरिकन नेवल ऑफिशियल्स ने अपने ईरानियन काउंटर पार्ट के साथ बातचीत की थी Chabahar Port को डेवलप करने के लिए, लेकिन कुछ साल बाद 1977 में शाह के पास पैसों की कमी थी और उस वक्त ओपेक और वेस्टर्न ऑयल कंपनीज के बीच में तेल के दामों पर एक तरह से वॉर शुरू हो गई थी। इस रीजन की वजह से Chabahar बेस का निर्माण डिले कर दिया गया और, और आगे की हिस्ट्री वेल, हम सबको मालूम है 1979 में शाह ऑफ Iran को ईरानियन रेवोल्यूशन ने गिराया था, क्योंकि people of Iran Ayatollah Ruhollah Khomeini के सपोर्ट में थे। और यहाँ से शुरू होती है India की एंट्री। साल 2000 में Chabahar Port की बात हुई थी, India Iran के रिलेशंस अच्छे हो चुके थे डिप्लोमेटिक टू डिप्लोमेटिक तौर पर, और गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट भी एक दूसरे के लिए अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ चुकी थी। और फाइनली 2018 में India ने पहली बार Chabahar Port को ऑपरेट किया था, लेकिन इसमें ना फर्क इतना है कि 2018 की डील में हमें हर साल एग्रीमेंट को रिन्यूअल करना पड़ता था, वेरास इस लेटेस्ट डील में ना कई सारे investment की जा चुकी है। ये India और Iran की सरकारी कंपनीज ऑपरेट करेगी और, और हर 10 साल में ना एक बार एग्रीमेंट रिन्यूअल होगा। तो ये कदम India के लिए एक पावरफुल कदम था, ये India की सॉफ्ट पावर को दर्शाता है दुनिया के सामने और India को यहाँ पर पर्शियन गल्फ और सेंट्रल एशिया का एक्सेस भी देता है। तो ये कुछ अपडेट्स थी गाइस जो मैंने आप तक लाया है। आपके व्यूज क्या है नीचे लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always say God bless you all.